सो हे वोट्स अब गाईज कैसे आप सभी लोग सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ सेमसंग गेलेक्सी A21s device के बारे में और इसके लिए फाइनली नवंबर मन्त का सेक्रूर्टी पेसलों का जो अपटेट हैं वो याँ पर अब रोल आउट ओन स्टार्ट हो जुगा है सभी सेमसंग गेलेक्सी A21s device के यूजर के लिए सो आप लोगों को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि इस अपटेट के अंदर आप लोगों को फीचर हैं वो याँ पर कौन-कौन से देखने को मिले वाले हैं तो वीडियो को आप लोग यापर पूरा देखना इसी के साथ-सात बात करने वाले हैं, इस update को करने के बाद में, बेटरेन का issue है, वो आपको कैसा देखने को मिलता है, या फिर जो charging time है, वो आपको कहाँ पर कैसा देखने को मिलता है, तो पूरा वीडियो को देखना अगर आप लोग एक Samsung Galaxy A21s डिवाइस के यूजर है और गाईज अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक भी आप लाइक नहीं किया है तो अभी वीडियो को लाइक कर देना चेनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ प आपको यह वाला अपटेट है वो यहाँ पर देखने को मिलते है जहां पर अपटेट की जो टोटल साइज है तो आपको 627.46 की यहाँ पर देखने को मिलती है और आज यह जो अपटेट है वो यहाँ पर रिलीस किया गया है 9 नवंबर को आगे आप लोग यह वीडियो कभी भी देख रहे होंगे लेकिन 9 नवंबर को अपटेट है उसको हाँ पर रिलिस किया गया है जिसके अंदर 1 सेप्टेमबर 2021 का सेक्रूटी पेसल का जो अपटेट है जो की सेमसंग की तरब से प्रोवाइड किया गया है अब दोस्तों फीचर के बारे में बताने से पहले मैं आप लोगों को बताने से पहले मैं आप लोगों को बताना जाता हूँ अगर आप लोगों ने अभी तक भी सेमसंग 1 UI अपटेट का चैनल आ इसको आप जोई नहीं कह सो इसको जोईन कर लेना इसका लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिपिशन में देखने को मिल जाएगा यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूँ फस्ट फीचर के भारे में फस्ट फीचर है उसका नेम आपको देखने को मिलता है बेड़ टाइम मोड जी यहाँ दोस्तों बेड़ टाइम मोड का जो सपोर्ट है वो आपको फाइनली सेमसंग गेलेक्सी A21 है जो डिवाइज है इसके अंदर यहाँ पर देखने को मिल चुका है आप लोग जैसा कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है इससे आप लोगों की आई है वो यहाँ पर बहुत ज़्यदा प्रोटेक्ट होगी अगर आप लोग नाइट में अपने फोन है उसको यहाँ पर यूज करते हो और यह वाला जो फीचर है वो आपको यहाँ पर आपका जो नोटिफिकेशन पेनल है उसके अंदर यहाँ पर देखने को मिलता है और गई जो सेकिंड चेंज है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है अलारम सेक्शन जिया दोस्तों आ आप लोग यहापर यूझ कर सकते हो, और आप लोगों को यहापर जो black line वो यहापर देखने को मिलती है, पहले आप लोगों को यहापर blue line वो देखने को मिलतीती, अप्टेट करने के बाद में आपको black का जो layout है, वो पूरा आपका जो section है, इसके अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा अब finally आपको जो weather application है इसके अंदर भी एक नया layout है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है आप लोग जैसा की देख से तो और पहले यह वाली three options है वो aid नहीं थे लेकिन अब यहाँ पर aid कर देगे इसका भी layout है वो आप लोगों को change देखने को मिल जाता है और इसकी animation है वो भी आपको बहुती कमाल की यहाँ पर देखने को मिलती है इस तरगे से आप लोगों को weather application है उसकी animation है वो यहाँ पर देखने को मिलती है जो की बहुती जदा है आपर smooth है अब दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूँ कुछ और changes के बार में so animation है वो भी यहाँ पर काफी जद आपको smooth है वो देखने को मिलती है इस update को करने के बार में so animation के मामले में भी यह update है वो बहुत ही कमाल का है इसके अंदर भी आपको changes है वो यहाँ पर देखने को मिल जाते है अब दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूँ update के बार में so यहाँ पर आप लोग जैसे अपनी setting को open करोगे software update के अंदर जाओगे so यहाँ पर आपको जो update है वो यहाँ पर show हो जाएगा और download button पर press करने के बाद में simply आपको update कर लेना है अगर आप लोगों के net की या फिर wifi की speed अच्छे होगी so फटा फट से यहाँ पर यह install हो जाएगा so इससे आप लोगों को कोई भी tension है वो यहाँ पर नहीं होगी बाकी दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूँ charging time के बार में so same आपको charging time है वो यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि आपको previous update है उसके अंदर य आपर देखने को मिलता है क्या battery drain का issue है वो यहाँ पर देखने को मिलता भी है या फी नहीं so उसके लिए आप लोग यहाँ पर full review है उसका यहाँ पर wait कर सकतो और दोस्तों अगर आप लोगों को bedtime mode का यहाँ पर जो option है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा so वो भी मैं आ आपको कैसे यहाँ पर add करना है आपको three dot पर प्रेस करना है edit वाले option के अंदर जाना है और उपर आपको यहाँ पर wait time mode का support है वो देखने को मिलेगा उससे यहाँ पर आपको प्रेस करके यहाँ पर drag कर देना है so इस तरीके से आप लोग भी अपने device के अंदर wait time mode का जो support है वो यहाँ पर ला सकते हो यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूँ कुछ और changes के बारे में मतलब की one UI 4.0 based on endo toler के update के बारे में Samsung Galaxy A21s जो device है इसके अंदर आपको बहुती जल्दी one UI 4.0 का जो update है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा so कौनसी date को मिलेगा so quarter two 2022 का जो मत है मतलब की अप्रेल मई जून यह जो 3 मत है इनके अंदर आपको update है वो कभी भी आपर देखने को मिल सकते है so इसके लिए आप लोग चेनल है उसके साथ में आप पर active रहना दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी दभी सेमसंग one UI update का टेलीग्राम चेनल है इसको जोई नहीं कैसो इसको जोईन कर लेना इसका लिंक है वो आपको नीचे description में देखने को मिल जाएगा आप लोग भी अपनी question है वो यहीं से pick कर सकते हो अगर दोस्तों आप लोगों कोई वीडियो अच्छी लगी सो वीडियो को लाइक करना चेनल को अभी दग भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना साथ में बेल आइकन को ओल पर प्रेस कर लेना मैं मिलता आपको next टेमें तब तक लिए जेहिंद वद्यम अबाटरम